हेलो बॉन्जोर नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। My name is Abhishek Jadhav and you guys are watching Lost Indian. तो फाइनली मैं आपके लिए जो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो थी वो बनाने वाला हूँ, क्योंकि मैं जब से इंडिया से निकला था कनाडा के लिए तब से मेरे डिग्री कॉलेज के फ्रेंड्स, मेरे क्लोज फ्रेंड्स, बाकी मेरे जो बाकी लोग जो मेरे Instagram पर रीच आउट करते हैं, यूट्यूब से है, उन लोग मेरे को पूछ रहे थे भाई आपका कोर्स क्या है, कोर्स क्या है, प्लीज़ आपके कोर्स के बारे में वीडियो बना। तो मुझे आज फाइनली टाइम मिला है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाई जाए। But before starting this video, I would like to say a big thank you to Elena Mahapatra for your kind words. It means a lot to me. Thank you for your amazing comment. तो चलो फिर बिना किसी टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे को आपको थोड़ी सी एक बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन देनी है कि मैं कौन से फील्ड से हूँ और मैंने ये कोर्स क्यों चूज़ किया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करने जाए तो मैंने ट्वेल्थ साइंस की थी, उसके बाद मेरे कुछ और प्लान्स चल रहे थे बट वो असफल हो गए। इस वजह से मेरे को होटल मैनेजमेंट की तरफ जाना पड़ा, क्योंकि एक्चुअली मेरे को होटल मैनेजमेंट इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा था। कुकिंग में मेरे को इंटरेस्ट था, मैं मेरे मॉम के हाथ हेल्प करता था, थोड़ा किचन में मेरे को अच्छा लगता था। तो मैंने थ्री इयर्स का जो डिग्री प्रोग्राम होता है B S C in hospitality studies, उसका मैंने डिग्री की है। तो वो कोर्स करते टाइम कैसा होता है कि वो सिक्स सेमेस्टर का कोर्स था, उसमें जो टू एंड हाफ ईयर होते हैं वो लाइक कॉमन होते हैं, सब बच्चे साथ में पढ़ते हैं। बट जो लास्ट सेमेस्टर होता है उसमें आपकी स्पेशलाइजेशन होती है। तो वो स्पेशलाइजेशन में आपको चूज़ करना होता है, इधर आपको किचन बेकरी में जाना है या फिर आपको फूड एंड बेवरेज में जाना है, हाउस कीपिंग में जाना है, फ्रंट ऑफिस में जाना है। तो मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट था किचन एंड बेकरी, तो इसके लिए मैंने किचन एंड बेकरी में स्पेशलाइजेशन की थी। तो जैसे ही मेरी ग्रेजुएशन खत्म हो गई थी तभी एक कैंपस इंटरव्यू आया था और तभी लाइक मेरा ऑलमोस्ट क्रूज शिप्स जो होती है उस पर मेरा सिलेक्शन हो गया था, मेरा सब कुछ हो गया था, मतलब मेरी क्लास ट्रेनिंग बाकी थी और यूएस वीज़ा इंटरव्यू बाकी था। तो वो यूएस वीज़ा इंटरव्यू के थोड़े से अप्स एंड डाउन्स हो गए थे, इसके लिए मेरा थोड़ा प्लान चेंज करना पड़ा। तो मैंने आइल्ट्स की preparation side by side start कर दी थी, तो मैंने आइल्ट्स का रिजल्ट भी आ गया था। तो फिर मैंने वो प्लान ड्रॉप आउट करके मैं आइल्ट्स के बेसिस पे मैंने कनाडा की प्रोसीजर स्टार्ट कर दी थी। बट हाँ, आज मैं मतलब खुश हूँ जो डिसीजन मैंने वो टाइम पे लिया वो। तो बेसिकली मैं कनाडा आ गया था। तो during that time Covid suddenly start हो गया था, इस वजह से मेरे पास मतलब मैं एक रेस्टोरेंट में जॉब कर रहा था। तभी मेरे को ऐसा था कि सब जगह मतलब सारे बिजनेस विजनेस ठप हो गए थे और जॉब से सबको मतलब टर्मिनेट कर दिया गया था। तो तभी मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं थी और कोविड की वजह से प्रोसेस बहुत डिले हो रही थी। तो within that time I started my home bakery, जैसे कि आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे मेरे केक्स के फोटो शो करते होंगे। तो मैंने वो होम बेकरी में बहुत सारे ऐसे डेजर्ट्स बनाए, केक्स बनाए, बहुत सारे लोगों को मतलब उनके इवेंट्स में हेल्प किया। तो ये एक मेरा बेसिक सफ़र था। तो इस वजह से मेरे को बेकिंग के तरफ थोड़ा सा इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा था, बट मेरे को आज तक कोई बेकरी में ऐसे पर्टिकुलर जॉब करने नहीं मिली है। I hope so in future मेरे को मिले। तो मैंने टू ईयर का मैं प्रोग्राम सर्च करा था कि एटलीस्ट मुझे टू ईयर का बेकिंग प्रोग्राम मिल जाए, क्योंकि कुकिंग में से थोड़ा सा मेरा इंटरेस्ट थोड़ा सा डाइवर्ट होकर बेकिंग की तरफ चल गया था। तो इसके लिए मैंने टू ईयर का बेकिंग प्रोग्राम सर्च करा था, बट मेरे को टू ईयर का कोई पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर्स प्रोग्राम नहीं मिल रहा था। मेरे को मिल रहा था सिर्फ वन ईयर का प्रोग्राम, बट मैं टू ईयर के प्रोग्राम के पीछे जा रहा था। तो इसके लिए फिर बाद में मेरे को पता चला कि टू ईयर का डिप्लोमा कोर्स भी होता है। तो मैंने फिर जो कॉलेजेस होते हैं उसमें से कोर्स मॉड्यूल्स देखे, उनके कोर्स क्या क्या है, उनमें कैसे पढ़ाते हैं, उनके कॉलेज के जो पर्टिकुलर Instagram पेजेस है, फेसबुक पेज है, उन पर रीच आउट किया। कोई कोई बच्चे मिले, उनसे मैंने कांटेक्ट किया, बात किया कि कोर्स कैसा है क्या नहीं, तो उन्होंने मेरे को थोड़ा बताया, तो मेरे को आइडिया आ गई। तो फिर मैंने चूज़ किया कि मैं टू ईयर का डिप्लोमा कोर्स क्यों ना चूज़ कर लूँ। तो फिर मैंने तीन चार कॉलेजेस में एप्लीकेशन कर दी थी। तो उसमें से सेंटेनियल का एप्लीकेशन फ्री था और बाकी NIAGARA में किया था, कॉनेस्टोगा कॉलेज, फैनशॉ कॉलेज, ऐसे तीन चार कॉलेज और हम्बर में भी किया था। तो ऐसे कॉलेज में अप्लाई करने के बाद मेरे पास तीन ऑफर लेटर आ गए थे, NIAGARA से, कॉनेस्टोगा एंड सेंटेनियल। तो दोनों कॉलेज थोड़े से दूर है, इसकी वजह से मैंने वो प्लान ड्रॉप आउट करके मेरे को प्रॉपर Toronto में चाहिए था, इसके लिए मैंने फिर सेंटेनियल का एप्लीकेशन अप्रूव कर दिया था। तो बात करते हैं अभी मैं मेरे कोर्स के बारे में। तो जैसे कि आप सभी को पता है, मैं सेंटेनियल कॉलेज में पढ़ रहा हूँ और मेरा टू ईयर का baking and pastry arts management का कोर्स है, जिसमें फोर सेमेस्टर्स है। तो इस फोर सेमेस्टर्स में से तीन सेमेस्टर की जो मेरी स्टडीज़ है, as well as fourth semester में मेरी co-op चल रही है, तो वो co-op के साथ साथ भी आपको तीन कोर्स की स्टडीज करनी होती है। तो अभी हम ये जो सेमेस्टर वाइज जो सब्जेक्ट्स होते हैं इसमें क्या क्या पढ़ाते हैं इसके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले। तो जैसे कि आप देखने जाए तो फर्स्ट सेमेस्टर में आप देखोगे तो फर्स्ट सेमेस्टर के कोर्सेज की बात करें तो फर्स्ट सेमेस्टर में मेरे को बेकरी एंड पेस्ट्री आर्ट्स का थियरी कोर्स था, एज वेल एज स्किल्स था, मतलब जो प्रैक्टिकल होता है वो। फिर कमर्शियल बेकरी का भी एक कोर्स था। फिर मैं कॉलेज कम्युनिकेशन की बात करूँ तो यहाँ पे इंग्लिश के कोर्स होते हैं, जो मैंने आपको कहा था कि काइंड ऑफ डिफिकल्ट हो जाते हैं, बिकॉज अपने इंग्लिश जो सीखी है वो और जो कैनेडियन इंग्लिश जो है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, तो अपन को थोड़े से टफ जाते हैं। तो इसमें आपकी एक पहले असेसमेंट टेस्ट होती है, उसके बारे में मैं आगे बात करने वाला हूँ। तो उसके बाद प्रिंसिपल ऑफ न्यूट्रिशन, ये जी एन ई डी जो जनरल एजुकेशन इलेक्टिव, वो चॉइसेबल कोर्स होते हैं, जो आपको इंटरेस्ट है वो वाले कोर्स आप चूज कर सकते हो। तो इसके बाद एक इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स, तो मतलब ये इसमें बेसिक कंप्यूटर्स की आपको नॉलेज दी जाती है, अगर आपको कुछ नॉलेज नहीं है तो आप ये कोर्स में सीखते हो। और फूड सेफ्टी स्मार्ट सर्व, तो ये बेसिकली एक यहाँ का सर्टिफिकेट कोर्स है जो आपको यहाँ के कैनेडियन रूल्स है, मतलब जो सेफ्टी कैसे रखते हैं, फिर स्मार्ट सर्विस कैसे होती है, and like each and everything जो हेल्थ हेल्थ रिलेटेड जो भी जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके बारे में होगा, तो उसकी आपको टेस्ट देनी होगी, उसका आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, वो पर्टिकुलर ड्यूरेशन के लिए वैलिड भी होता है। एंड उसके बाद बात करें तो मैथ्स, तो इसमें मैथ्स का भी कोर्स था, ऑफकोर्स आपको कैलकुलेशन आनी चाहिए, बिकॉज आप बेकिंग करोगे तो आपको एटलीस्ट वेइंग कैसे करनी है, स्केलिंग करनी है, फिर आपने कितनी रेसिपी लोगे तो कितने नंबर्स बनेंगे, ये इंपॉर्टेंट होता है। तो तो अभी हम बात करने वाले सेकंड सेमेस्टर के बारे में। तो सेकंड सेमेस्टर में आप देख सकते हो स्टार्टिंग के जो थ्री कोर्स है उसका एडवांस वर्जन आ गया है। तो ये एक्चुअली मेरा इन कैंपस होना चाहिए था, बट कोविड के वजह से मेरे को फर्स्ट टू सेमेस्टर्स ऑनलाइन लगाने पड़े थे। तो इसके लिए मेरे लिए मतलब ऑनलाइन स्टडीज थोड़ी सी बोरिंग थी, बट फिर भी इसमें आप देखोगे तो आपको इंटरेस्टिंग बताऊँ तो जो कॉलेज कम्युनिकेशन है, उसका सेकंड वर्जन आ जाता है। आप देख सकते हो किचन मैनेजमेंट एक सब्जेक्ट ऐड हो गया तो इसमें सारी किचन के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी और उन लोग literally rules and regulation each and everything अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। तो principal and food and beverage जो सब्जेक्ट है वो मैथ्स का एक प्रो वर्जन है, सेकंड मतलब सेकंड पार्ट कह सकते हैं आप। तो ऐसा था। और इसमें जो करियर प्रेप का कोर्स है उसमें आपको आपके करियर के बारे में आपको उन लोग ट्रेन करते हैं, फिर आपको कैसे बिहेव करना है, क्या करना है, इंटरव्यूज कैसे क्लियर करने हैं, वो सब की चीज़ें भी उन लोग बताते हैं। बट मैं आपको बात करूँ तो ओवरऑल कोर्स इन लोगों ने डिज़ाइन बहुत अच्छे तरीके से किया है। इसमें आपको इन लोग प्रॉपर, मतलब आप अगर फ्रेशर हो तो फ्रेशर से लेके आपको एक प्रो शेफ तक इन लोग ट्रेन करते हैं कि आपको ये Hospitality Industry में कैसे बिहेव करना है, कैसे वर्क इन्वायरमेंट होता है, क्या होता है क्या नहीं होता है, इसकी सारी चीज़ें होती है। बट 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 इसमें मेन बात करूँ तो अपने इंडिया में कैसे स्पून फीडिंग जैसे आ, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते, तो यहाँ पे वैसा नहीं होता है। इन लोग आपको ऐसे समझते हैं कि इन लोग आपको थोड़ा बहुत बेसिक नॉलेज है और आपको सेल्फ स्टडी बहुत ज़्यादा करनी होती है, सेल्फ रिसर्च करना होता है, खुद से ज़्यादा पढ़ना होता है। तो इन लोग ओवरऑल थोड़ा ऊपर से ऐसे बता देते कि आज के ये चैप्टर में ये ये है, ऐसा है, तो आपको इसके बारे में खुद स्टडी करनी होगी, खुद रिसर्च करना होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको खुद करनी होगी, खुद के नोट्स बनाने होंगे। अगर कुछ डाउट्स है तो आप प्रोफेसर्स को रीच आउट कर सकते हैं। तो अभी हम बात करते हैं थर्ड सेमेस्टर में। तो अगर आपने सितंबर में कोर्स स्टार्ट किया है तो आपका इधर थर्ड सेमेस्टर में co-op होगी या फोर्थ सेमेस्टर में होगी। जैसे कि मेरा सिक्सटीन मंथ्स का कंटिन्यूस प्रोग्राम है, क्योंकि मैंने विंटर इंटेक स्टार्ट किया था, तो मेरी co-op फोर्थ सेमेस्टर में। तो अगर आप थर्ड सेमेस्टर में co-op कर रहे हो तो आपको थ्री बेसिक कोर्स हो गए जो मैंने आपको बताया। तो एक इंटर्नशिप का कोर्स होगा, एक किचन मैनेजमेंट का जो सेकंड वर्जन है वो होगा, एंड जनरल एजुकेशन इलेक्टिव जो चॉइसेबल कोर्स है। इसमें आपको जो भी इंटरेस्ट का कोर्स लगता है वो आप ले सकते हो, जैसे कि साइकोलॉजी हो गया, फिर हेल्थ के बारे में हो गया, कैनेडियन वर्क प्लेस हो गया, ऐसे बहुत सारे कोर्सेज हैं, बहुत कोर्सेज की लिस्ट होती है इसमें, तो आप चूज कर सकते हो। तो फोर्थ सेमेस्टर की बात करने आए तो फोर्थ सेमेस्टर में, मतलब मेरा जो थर्ड सेमेस्टर था वो बहुत इंटरेस्टिंग था, बिकॉज वो इन कैंपस हुआ था। उसमें मैंने केक्स के बारे में बेसिक से लेकर एडवांस तक जो फोर्टीन वीक्स में सीखा, बहुत अमेजिंग था। शेफ्स बहुत अमेजिंग थे। फिर बाद में मैंने ब्रेड का जो बेसिक से लेकर एडवांस तक सीखा था, इसमें सारडो से लेके जो चीज़ें मेरे को नहीं पता थी वो भी मेरे को पता चल गई। और चॉकलेट जो मैंने सोचा नहीं था कि मेरे को भी चॉकलेट के बारे में सीखने मिलेगा, तो जो चॉकलेट का जो टेम्परिंग से लेके कैसे बार्स बनाते हैं, क्या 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 नहीं, फिर स्कल्पचर्स कैसे बनाते हैं, सारी चीज़ें मैंने सीखी इसमें। तो मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग था थर्ड सेमेस्टर। आई विश कि मेरे को पहले ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलती कि मैं सारा कोर्स पूरा इन कैंपस अटेंड कर पाऊँ, बट ऐसा नहीं था, कोविड की वजह से नहीं मिला। तो आप देख सकते हो कि ये इतना इंटरेस्टिंग कोर्स है और अगर आपको लिटरली इंटरेस्ट है तो आप इसमें आपका करियर कर सकते हो। तो अभी हम बात करते हैं कॉलेज की फीस, मतलब ये कोर्स की फीस कितनी है। तो जो मेरी वन ईयर की फीस थी वो थी seventeen thousand dollars and seven hundred and something थी मतलब सत्रह हज़ार सात सौ समथिंग थी। सेकेंड ईयर की फ़ीस थी सत्रह हज़ार आठ सौ समथिंग। तो मतलब अगर हम इंडियन करेंसी में बात करने हैं तो एक साल की फ़ीस मेरी दस लाख थी, तो ऐसे दो साल की काउंट करिए तो बीस लाख फ़ीस हो गई। इसी के साथ साथ मेरे को जीआईसी करनी थी, तो जीआईसी मैं जब भी पे कर रहा था तभी dollar rate fifty six fifty seven something था, और कन्वर्जन रेट मिला के मेरे को फाइव लाख नाइन्टी थाउज़ेंड की समथिंग जीआईसी हो गई थी। तो मतलब वो तो अप्रॉक्सीमेटली आप देख सकते हो twenty six to twenty seven lakhs मेरे मतलब ये स्टडीज़ के लिए लग गए कनाडा आने के लिए। बट इसमें से जीआईसी की अमाउंट रिटर्न आती है, आपको पता है। अगर नहीं पता तो मेरे चैनल पे जाके आप वीडियो चेक कर सकते हो जीआईसी के बारे में। तो ये था मेरा पॉइंट फ़ीस के बारे में। तो मैं बात कर रहे हैं तो सेंटेनियल कॉलेज थोड़ा सा स्ट्रिक्ट है, कह सकते हो प्लेजरिज्म और वो सब के बारे में। एंड uh, इसमें कॉलेज में दो बेकिंग की लैब्स है एंड तीन कलिनरी की लैब्स है as well as one restaurant है जो लोकल कैफे एंड रेस्टोरेंट, जहाँ पे बच्चों को हैंड्स ऑन प्रैक्टिस मिलती है कि आप वहाँ पे वो रेस्टोरेंट में एज अ प्रैक्टिस कर सकते हो, कैसे कस्टमर सर्विस होती है, क्या होता है क्या नहीं होता है, सारी चीज़ें आपको सीखने मिलेगी। तो जो कलिनरी का भी जो फील्ड है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। मेरे मतलब जो फ्रेंड्स थे कलिनरी में, मैं ट्राई करूँगा कि उनसे भी रीच आउट करके एक पर्सनल कलिनरी के बारे में वीडियो बनाऊँ। तो आज की मेरी ये वीडियो थी मेरे कोर्स के बारे में, तो जो मैंने बेकिंग का कोर्स लिया उसके बारे में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी। अगर आपको कुछ भी क्वेरीज है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, या मेरा इंस्टाग्राम हैंडल यहाँ पे शो करता होगा, वहाँ पे आप रीच आउट कर सकते हो। एज वेल एज अगर आपको कुछ चीज़ पता है ये कोर्स के बारे में तो आप मुझे शेयर कमेंट करके बता सकते हो, सो दैट मेरे को भी पता चले और जो वीडियो देख रहे और कमेंट रीड करके उनको भी पता चल जाए। तो अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई होगी तो मेक श्योर करें वीडियो को लाइक करके जाना। क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो आजकल, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। And until then keep watching Lost Indian, take care, bye bye, see you soon in the next video. Vibe check, दुआ में ज़रूर याद रखना। बाय।